आईफोन में कुछ ऐसे फीचर्स है जो ज़लता लोग को नहीं पता होते, तो आईए इस वीडियो में ये सारे फीचर्स आपको बताता हो, लेकिन वीडियो के END में कमेंट करके मुझे सच-सच बताना कोनसे फीचर्स आपको सही में नहीं पताते है, नमस्कार दोस्तो, मेरा आमेट टेक्नलोजी के दुनिया में हर दे नकर कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल specifically आपके लिए आपको ये तो पता ही होगा कि iPhone में आप ड्राइग डौप कर सकते हो लेकिन कि आपको ये पता है कि ड्राइग डौप फोटोस में तो करी सकते हो पर calendar में भी कर सकते हो for example ये calendar event है इसको मैं drag कर सकता हूँ and drop कर सकता हूँ कोई और date पर suppose 12th में आ गया and यहां पर आके मैं इसको drop कर देता हूँ तो कोई भी calendar event का अगर date change करना है तो इस तरीके दे drag and drop कर सकते हो आईफोन में अब आपको ये तो पता है कि photos में कोई भी subject को आप remove कर सकते हो लेकिन what if आप safari में हो कोई google page पर कोई picture देख लेते हो and उस picture में आपको background remove कर देना है तो वो भी कर सकते हो आपको उस पटियों picture पर long press करना है and यहां पर आपको option में जाए copy subject का उसके बाद for example messages में आता हो and यहां पर आके उस पटियों subject को में paste कर सकता हो तो आप देख सकते हो बड़ी आसानी से आप background remove कर सकते हो and उसके लिए वो photo आपको गैलरी में save करने की जरूत नहीं आप directly google से कर सकते हो इस चीज similarly camera and photos में आप text को copy तो करी सकते हो लेकर suppose आपने कोई picture google में search किया है and वहां पर कोई text है तो उस text को इस तरीकी से copy कर सकते हो and उसके बाद कहीं पर भी जाके आप इसको paste कर सकते हो अब suppose PIP mode में आप हमारा कोई भी YouTube पे video देख रहे हो या फिर अगर कोई FaceTime call चल रहा था तो वह यहां पर screenshot में included नहीं होगा अब screenshot की बाद चली रही है तो usually हम कोई भी box या फिर arrow add करने जाते है तो सबसे पहले plus में आते हैं फिर इस arrow पे click करके जो चीज हम दिखाना चाते screenshot पे वह हम कर लेते हैं लेकिन इतना अगर लंबा चोड़ा method आपको follow नहीं करना है तो एक और तरीका मैं आपको बता देता हूँ तो for example यहाँ पे मैं arrow बना देता हूँ जैसे arrow में complete करूँगा उसके बाद end में मैं को इसको long press करके रखना है जैसे मैं इसको hold करके रखूँगा एक proper arrow यहाँ पे बन जाएगा and similarly अगर मोगो कोई box बनाना तो वो भी कर सकता हो सिर्फ इतना ही करना है end में में इसको long press करके रखना है and यहाँ पे proper एक box बन के आपको मिल जाएगा अब जो भी आपके friend को आप दिखाना चाहते हो आराम से आपका screenshot आप send कर सकते हो उसको अब अगर आप अपने exam के लिए prepare कर रहे हो या फिर सो रहे हो and आपका जो neighbor एक काफी noisy आपको disturb हो रहा है तो आपके iPhone में एक बहुत ही बड़िया feature आपको देखने को मिलता है and उसके लिए हम आएंगे settings में settings में हमको आना accessibility में यहाँ पर आपको एक option मिलेगा audio-visual audio-visual के अंदर आपको आना background sounds में अब यहाँ पर sound में आने के बाद of course आप rain, stream, ocean यह सब तो करी सकते हो लेकिन यहाँ पर आपको balanced noise and bright noise का भी option मिल जाता है तो balanced noise करेगा यह के white noise play करेगा and वो जो noise है आपके आसपास जो भी disturbance होगा उसको वो cut down कर देगा तो यहाँ पर for example balance noise में select कर लेता हूँ and जैसे मैं इसको on करूँगा तो आपको कुछ ऐसा sound सुनने को मिलेगा जो background sounds को cut करके आपको सोने पढ़ने में help करेगा तो अगर आपके आसपास ऐसे बहुत सारे लोग है जो आपको disturb करते हैं तो यह वाला mode आपको ज़रूर यूज कर लेना चाहिए अब अगर आपके पस iPhone 14 Pro या Pro Max है तो आपको एक Always on display को option मिल जाता है अब Always on display जब भी on होगा आपको battery percentage नहीं दिखेगी बैटरी percentage देखने के लिए आपको एक बाद टैप करना पड़ेगा इस पड़ेगों स्क्रीन पे लेकिन वाटव आपको Always on display के उपर आपको बैटरी percentage देखना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर long प्रेस करना है उसके पाद एक lock screen यहाँ पर create कर लेते हैं for example यह वाली and next आपको click करना है add widgets पर यहाँ पर आपको select करना है batteries and battery पर click करके आप कोई भी इसमें से icon select कर सकते हैं for example यह वाला widget में add कर लेता हूँ यहाँ पर मैं cross कर लेता हूँ again cross करते हैं and एक बार इस पर tap करेंगे जब तो आपको यहाँ पर automatic लिखा हूँ आ रहा है अब आपको करना है है कि automatic पर click कर लेना है and next आपको यहाँ पर devices की list मिल जाएगी जिस पर आप जैसे click करोगे आप select कर सकते हो कौन से device की battery आप देखना चाहते हो अगर आप Apple Watch की देखना चाहते हो तो Apple Watch यहाँ पर select कर सकते हो अगर आपको इस पर आइफोन की देखनी है तो फिर इस आइफोन को select करके आपको इसको cross कर देना है and जब वापस यहाँ पर आओगे इसको add कर दोगे set as wallpaper करेंगे and जैसे इस पर इस phone का always on display on हो जाएगा फिर भी आप इसकी battery percentage यहाँ पर screen पर देख पाऊगे तो always on display को अगर आपको सही माइनों में use करना है तो battery percentage का widget आपको ज़रूर add कर लेना चाहिए चलिए तो अब मैं आपको ऐसा trick बताता हूँ जो हम very very sure आपको नहीं पता होगा तो उसके लिए आप आओगे settings में settings में आपको आना है wifi में अब wifi में आने के बाद यहाँ पर आपको edit का option मिल जाता है edit पर आप जैसे click करोगे यहाँ पर आपको वो सारे wifi networks मिल जाएंगे यहाँ उन wifi के passwords को आप देख भी पाओगे interesting लगा यह वाला feature तो आईए एक और ऐसा interesting trick बता देता हूँ तो again उसके लिए हम आएंगे settings में settings में आपको ढूढना app store तो यहाँ पर आपको app store मिल जाएगा app store में आने के बाद यहाँ पर आपको in app content दिख रहा है जो आपको tick mark कर लेना है अब यह करेगा क्या तो कोई भी नया app आप install करते हो for example कोई game आपने install कर ली तो जैसे आप install करोगे कुछ additional downloads होंगे उस पड़ियो game के अंदर जो installation के बाद download होने चाहिए और उसके बाद ही आप उस game को खेल पाओगे तो यह setting basically यह करेगा कि जैसे वह install हो जाता है साथ में साथ में background में उस पड़ियो game में जो भी content वो भी download होना शुरू हो जाएगा तो since वो content preload हो जाएगा तो आपको wait करने की जरूत नहीं है आप installation and content downloading एक साथ कर सकते हो और आपके first launch पर वो game ready हो जाएगी अब यहाँ पर में कोई confusion था I am sure आपको भी यह same confusion होगा that is in-app content and background app refresh किया यह same चीज़ है तो एक completely different चीज़ है background app refresh यह करेगा कि background में उसको refresh करता रहेगा लेकिन in-app content जो है first app जब भी install करोगे तब ही ओ content को download करेगा एक बार install and download हो गया उसके बार इस particular feature काम खतम हो गया है चले तो अब आपको एक और interesting trick बता देता हूँ for example यह जो picture ए फोटोज में इसको मैं edit करता हूँ and यहाँ पर में को crop करने का option मिल जाता है auto crop को option मिल जा रहा है इस पर आप जैसे click करोगे तो automatically crop करेगा तो अगर कोई ऐसा picture जिसमें बहुत ज़्यादा आपको मेनत नहीं करनी है तो यहाँ पर auto crop भी आप कर सकते हो अब अगर आपके पास iPhone 14 Pro यह Pro Max है तो of course आपको उसके साथ में dynamic island देखने को मिलता है आइलेंड के आसपास घूमती रहेगी similarly आप कोई और icon भी यहाँ पर select कर सकते हो लेकिन फिलाल हम cat select कर लेते हैं and next always show pixel pal पर आप select करने के बाद action में select कर सकते हैं उस पर यह cat का whether आपको run करवाना, sleep करवाना या आपके चिल करवाना आपके dynamic island के ऊपर and of course इस app को आप जैसे close करोगे तो यह जो cat है dynamic island के अंदर आ गई है अब तो थोड़ा सा अगर मज़ा चाहते हो आपके dynamic island के साथ तो यह वाला app आप आप डाउनलोड कर सकते हो अब dynamic island की जब बात निकली गई है तो यहाँ पे आपको दो और apps मिलते हैं इन फाइक यह दोनों games है एक है hit the island and दूसरा है don't hit the island तो मैं दोनों ही games आपको दिखा दे तो आपके पसंद के हिसाब से इस पडियोड आप को आप डाउनलोड कर सकते हो सबसे पहले बात कर ले hit the island के बारे में तो यहाँ पे आपको सिर्व इतना ही करना है कि इस ball से इस dynamic island को hit करना है and every single time आप hit करो कि इस dynamic island को यहाँ पे इसका count भी बढ़ता जाएगा तो एक बार आपने 10 cross कर दिया होगा उसके बाद एक के जगे आपे दो balls आ जाएगे बहुत ही interesting है and बहुत ही addictive है लेकिन आईए अब बात करें दूसरे app के बारे में that is don't hit the island अब इस particular game में आपको करना ही है कि इस island को आपको hit नहीं करना है तो completely opposite है आपको करना है इतना है कि इस particular ball को आपको hit करना है तो जैसे आप देखो इस particular ball को में hit करूँगा island को अगर hit होगे तो एक problem है तो आप देखते हैं जैसे में island को hit किया तो game over हो चुकी है तो comment करके मुझे जरूर बताना इन में से कौन सी game आपको ज़ादा पसंद आई अब suppose आपका phone lock है and ऐसे में आपको एक call आजाता है वीडियो पसंद आया है तो like and share जरूर करें चैनल पर पहली बार आज सब्सक्राइब कर सकते हो पास में आपको जो bell आइकन दिख रहा है उस पर भी click जरूर करें देखते रहे origin taken हिंदियों मिलते हैं next वीडियो में